History lecture के चैप्टर के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं, जिसका नेम है ईंटें, जिसका नेम है ईंटें, मनके और अस्थियाँ। ये हड़प्पा सभ्यता से रिलेटेड एक चैप्टर है और इस चैप्टर में हम हड़प हड़प्पा सभ्यता के बारे में और उस समय के पूरा स्थलों के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो हम अपना देखते हैं सेकेंड पेज इस चैप्टर का। देखो पेज नंबर दो है, पेज नंबर दो को हम डिटेल से पढ़ते हैं। ये जो उस समय का प्राचीन एक मैप है जिसमें साफ दिखाया हुआ है, ये अरेबियन सी है, ये यहाँ पाकिस्तान का एंड है जो आज की आज की सीमा को बताता है कि आज का जो पाकिस्तान है वो यहाँ तक था। वैसे उस समय कोई सीमा निर्धारण नहीं था, तो वृहद हिंदुस्तान यहीं तक था। तो एक तरीके से ये लास्ट स्थल बताया हुआ सूत का गेंडोर, जो कि लास्ट में पाकिस्तान के ग्वादर पोर्ट के आसपास था। एक यहाँ पे और स्थल है, यहाँ पे बालाकोट स्थल है, यहाँ पे आमरी है और यहाँ पे मोहनजोदारो है, यहाँ पे कोटदीजी है, यहाँ पे चुन हदड़ो है और ये इंडिया में आ जाता है, पर उस समय ये वृहद इंडिया ही था। ये धोलावीरा है जो गुजरात में पड़ता है, ये नागेश्वर है, ये रंगपुर है, यहाँ पे लोथल है, ये साबरमती नदी यहाँ पे आती है, यहाँ पे माही रिवर आती है, ये राखी गढ़ी जो कि हरियाणा में मिला है, ये मित्ताथल है, ये बनावली है और ये कालीबंगन है जो कि हनुमानगढ़ डिस्ट्रिक्ट राजस्थान में मिला है। और इस एक मांडा जो कि यहाँ जम्मू कश्मीर में मिला है। और भी कई सारे स्थल हैं। ये कुछ पुरातात्विक और इम्पोर्टेंट और एक ये गौरी वाला, इस तरह से ये नदियों के किनारे और एक तरीके से ये पूरा विस्तृत इसका अपन बता सकते हैं कि उस ज़माने का ये पूरा इलाका जो है, ये पूरा इलाका Sindhu ghati sabhyata के इलाका अपन इसको कह सकते हैं। ठीक है, ये पूरा इलाका जो मैंने यहाँ पे नोट किया है। अब आगे का है अंग्रेजी में बीसी यानी कि हिंदी में ईसा पूर्व का तात्पर्य है बिफोर क्राइस्ट यानी ईसा पूर्व से। तो बीसी का मतलब होता है बिफोर क्राइस्ट, बिफोर क्राइस्ट का मतलब एक तरीके से मान लो ईसा मसीह के जन्म से पूर्व। कभी-कभी आप तिथियों से पहले एडी लिख पाते हैं तो एडी भी तो लिखा जाता है। एडी का मतलब होता है एनो डोमिनी। क्या मतलब होता है इसका? एनो डोमिनी। और नामक दो लैटिन शब्दों से बना हुआ है इसका तथा इसका तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से, और आजकल इसे एडी की जगह सीई या बीसी या बीसीई का प्रयोग किया जाता है। तो आजकल एडी, एडी यानी एनो डोमिनी होता है, पर आजकल इसकी जगह या तो बीसी प्रयोग किया जाता है या बीसीई प्रयोग किया जाता है या फिर सीई प्रयोग किया जाता है। कॉमन एरा हो जाता है, ये बिफोर the common era और ये बिफोर क्राइस्ट हो जाता है। इस तरह से ये वर्ड आजकल यूज़ किए जाते हैं। ठीक है, सीई अक्षरों के प्रयोग से कॉमन एरा, बीसीई का प्रयोग बिफोर कॉमन एरा के लिए होता है। और हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में अब कॉमन एरा का प्रयोग कॉमन सामान्य हो गया। कभी-कभी अंग्रेजी में बीपी अक्षरों का प्रयोग किया जाता है जिसका तात्पर्य बिफोर प्रेजेंट। इस पुस्तक में हमने बीसीई के लिए ईसा पूर्व और सीई के लिए ई या बी या बीपी के लिए वर्तमान पहले शब्दों का प्रयोग किया है। ये कुछ पुरातात्विक स्थल है जो कि हड़प्पा सभ्यता के माने जाते हैं। अब इस हड़प्पा सभ्यता के बारे में थोड़ा सा वृत्तांत दिया हुआ है, वो भी हम देख लेते हैं। आरंभ, इस क्षेत्र में विकसित हड़प्पा से पहले भी कई संस्कृतियां अस्तित्व में थी। ये संस्कृतियां अपने विशिष्ट मृदभांड शैली से संबंधित थी तथा इनकी इस इनके संदर्भ में हमें कृषि, पशुपालन तथा कुछ शिल्पकारी के साक्ष्य भी मिलते हैं। बस्तियां आमतौर पर छोटी सी थी और इनमें बड़े आकार की संरचनाएं लगभग न के बराबर थी। कुछ स्थलों पर बड़े पैमाने पर इलाकों में जलाए जाने के संकेतों से तथा कुछ अन्य स्थलों के त्याग दिए जाने से ऐसा प्रतीत होता है कि आरंभिक हड़प्पा तथा हड़प्पा सभ्यता के बीच का क्रम भंग था।
तो ये एक तरीके से आरंभ बताया गया है। आरंभिक तथा विकसित हड़प्पा संस्कृतियां सिंध और चोलिस्तान यानी थार रेगिस्तान से लगा हुआ पाकिस्तान का रेगिस्तानी क्षेत्र में बस्तियों की संख्या के संबंध में ये आंकड़े देखिए। कुल बस्तियां उस समय थी सिंध और चोलिस्तान। चोलिस्तान एक्चुअली में थार रेगिस्तान को पाकिस्तान में कहा जाता है। सिंध में 106 थी और चोलिस्तान में जो कि थार रेगिस्तान बोलते हैं उसमें दो सौ उनचालीस। आरंभिक हड़प्पा स्थल के अंदर इसमें बावन आ जाती है, इसमें सैंतीस आ जाती है। विकसित हड़प्पा स्थल के रूप में इसमें पैंसठ आ जाती है, इसमें वन सेवेंटी, वन थर्टी सिक्स आ जाती है। नए स्थलों में विकसित बस्तियां जो थी इसमें तैंतालीस आती है और इसमें एक सौ बत्तीस, मतलब कुल मिला के चोलिस्तान में सिंध से भी ज़्यादा बस्तियाँ थीं। निर्वाह के तरीके, आप आपने मानचित्रों में देखा होगा कि विकसित हड़प्पा संस्कृतियाँ कुछ ऐसे स्थानों पर पनपी है जहाँ पहले आरंभिक हड़प्पा संस्कृतियाँ अस्तित्व में थी, और इन संस्कृतियों में से कई तत्व जिनमें निर्वाह के तरीके शामिल है स्थान थे। हड़प्पा सभ्यता के निवासी कई प्रकार के पेड़ पौधों से प्राप्त उत्पादों और जानवरों और मछलियाँ, जिनमें मछलियाँ भी शामिल है, से प्राप्त भोजन करते थे। मतलब पेड़ पौधों से, मछलियों से और इन तरीकों से वो अपना जीवन यापन करते थे, से प्राप्त भोजन करते थे। जले अनाज के दानों तथा बीजों की खोज से पुरातत्वविद आहार संबंधी आदतों के विषय में जानकारी प्राप्त करने में सफल हो पाए। इनका अध्ययन पूरा वनस्पतिज्ञ करते जो प्राचीन वनस्पति के अध्ययन में काम आता है। ठीक है, तो एक और है, एक अपन ने देखा नहीं, इसमें त्याग दिए गए आरंभिक हड़प्पा स्थल में उनतीस यहाँ पे और तैंतीस यहाँ पे। तो सिंध के स्थल यहाँ पे साफ साफ दिए हुए एक सौ छः है और चोलिस्तान के जो हैं वो दो सौ उनचालीस है, सैंतीस है, एक सौ छत्तीस है, एक सौ बत्तीस है और तैंतीस है। एक बात ध्यान में आपको रखना है, थार रेगिस्तान जो है इसका पाकिस्तान में नाम चोलिस्तान है, चोलिस्तान। ठीक है, और सिंध को हम जानते ही हैं, पूर्ववर्ती जो हिंदुस्तान था 1947 अविभाजित राजस्थान, सॉरी अविभाजित इंडिया, उसके अंदर ये जो इलाका था सिंध का, ये इंडिया का ही एक पार्ट था। ठीक है, तो इस तरह से हम इस पेज के डिस्कशन में आते हैं। हमने मैप में भी देखा कि किस तरह से ये स्थल कहाँ मौजूद है।